राजिस्थान के भरत्पुन में बस और ट्रक की भीश्वर टक्कर में 11 लोगों की मौत कई घायल मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाला से पंचाव के तीन दिवसिया दोरे पर अमरत्सर में जनसभा को करेंगे संभोधित मदर्सा में अब मात्रत्व अवकास दिने में नहीं चल पाएगी मनमानी विनिया मावली में होगा संसोधन भारत भूमने आने वाले 80% पर्याटनों में G20 देश के लोग शिखर संभेलन के बाद पर्याटन और धोग को अब जगी बड़ी उम्बीद भूखरताल बापस लेने के लिए मनोज जरांगे ने रखी सर्त सीम सिंधे से मिलने की अपील की पीएम मोदी दीन सितंबर को कासी आएंगे अटल स्कूल समेत एक हजार करोड की परियोजनाओ की देंगे सौगार सपानिता आजम खान की बेहन के घर पहुची आएकर विभाग की टीम घर पर लटका मिला ताला मुख्यमंत्री भूपेश भगेल की गोशना पर त्वरित अमल सीधी भरती के पदो पर स्ट्राइप पैंड का प्रापधान समाप्त प्रियंका गांदी संभालेंगी मिसन मालवा निमाड की कमान धार के साथ इन दौर में भी करेंगे जल्सवा और रोडसो उत्तपरदेश में आजम खान के ठिकानों पर आईकर विभाग की रेट कई जगाहों पर चल रही छापे मारी देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर झाल